Hello friends, मेरे youtube channel में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कक्षा दस का जो पेपर है हिंदी का, उसके बारे में। तो आइए फटाफट से जुड़ जाइए, स्टार्ट करते हैं। जो पहला है क्वेश्चन आपका वो एबीसीडी वाला है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न है मतलब। उससे पहले निर्देश दे रखे हैं, इन्हें आप पढ़ लीजिएगा, इनमें समय बर्बाद नहीं करेंगे। और ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं seven eight double seven eight nine double six four eight, ये व्हाट्सअप नंबर है। whatsapp group में जुड़ना है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहाँ और भी स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, तो आप जाइए whatsapp group में जुड़ जाइए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। पहला क्वेश्चन है, ठकुराइन शब्द में प्रत्यय है, ठाकुर प्लस आइन, ठकुराइन, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट है, ए प्लस ई बराबर ए में संधि है। यहाँ देखिए, अगर एक जैसे वर्ड हुए तो वहाँ होगी दीर्घ संधि, और जब छोटी ई और छो-, छोटा ऊ मिलता है तो आपके बनेंगे कौन सी संधि, आपके इसमें आएगी यण संधि। तो इसमें कौन सी संधि होगी, इसमें होगी गुण संधि। ए प्लस ई से ये बन रहा है आपके गुण, अगर यही उल्टा होता तो आपके यण बनती। थर्ड है, हरि हैं राजनीति पढ़ी आए पंक्ति का उपयुक्त आशय है। ऑप्शन ए है आपका श्री कृष्ण राजनीतिक बनना चाहते हैं। दूसरा है श्री कृष्ण के व्यवहार में कुटिल राजनीतिज्ञों जैसा छल कपट झलक रहा है। स है राजनीति के क्षेत्र में श्री कृष्ण सर्वोपरि हैं। और द है श्री कृष्ण राजनीति नहीं पढ़े। इसका आंसर बताना है आपको। नेक्स्ट है, होई ही केऊ एक दास तुम्हारा, राम ने इस पंक्ति में दास शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है? तो इसमें उन्होंने किया है परशुराम जी के लिए। नेक्स्ट है, आत्मकथ्य कविता के रचनाकार हैं। नेक्स्ट है, घेर घेर घोर गगन पंक्ति में किसे घेरने की बात कही गई है? नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपका राजनीति, ओ, सॉरी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति पर चश्मा कौन लगाता था? हवलदार साहब, ड्राइवर, पान वाला या फिर कैप्टन। नेक्स्ट है, श्राद्ध के बाद भगत ने पतोहू को भेज दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवाब साहब ने टिकट खरीदा। नेक्स्ट है, मानव संस्कृति को लेखक ने क्या बताया है? नेक्स्ट है, लड़के और खाली जगह पराई पीर नहीं समझते। नेक्स्ट है, लेखिका के ड्राइवर का नाम क्या था? साना साना हाथ जोड़ी पाठ के आधार पर बताइए। अब है आपके रिक्त स्थान, की पूर्ति करने वाले प्रश्न। क्वेश्चन नंबर दो, पहला है क्रिया का मूल रूप क्या कहलाता है। दूसरा है जिन शब्दों के रूप लिंग, वचन, कारक, पुरुष एवं काल के अनुसार नहीं बदलते उन्हें खाली जगह या अविकारी शब्द कहते हैं। थर्ड है तत्पुरुष समास में कौन सा पद प्रधान होता है। फोर है परिमाणवाचक विशेषण के खाली जगह उपभेद हैं। पाँच नंबर है प्रश्न का बोध कराने वाले सर्वनाम को खाली जगह सर्वनाम कहते हैं। नेक्स्ट है हम वतन शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है। तो हम प्लस वतन, इसमें आपके हुआ है हम उपसर्ग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीन, जिसमें अपठित गद्यांश दे रखा है, जिसको पढ़कर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो ये आपका गद्यांश है। बातचीत का ही एक विशेष प्रकार का आनंद होता है। जिनको इस आनंद को भी भोगने की आदत पड़ जाती है वे इसके लिए अपना खाना पीना तक छोड़ देते हैं, अपना नुकसान कर बैठते हैं, लेकिन बातचीत से प्राप्त आनंद को नहीं छोड़ते। जिनसे केवल पत्र व्यवहार है, कभी एक बार भी साक्षात्कार नहीं हुआ, उन्हें अपने प्रेमी से बात करने की अत्यधिक लालसा होती है। अपने मन के भावों का दूसरों के सम्मुख प्रकट करने और दूसरों के अभिप्राय को स्वयं ग्रहण करने का एकमात्र साधन शब्द ही है। तो आपका पहला प्रश्न है, उपरोक्त गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। तो आपको उचित शीर्षक लिखना है, इसका क्या टाइटल हो सकता है, तो आप लिख सकते हैं बातचीत या फिर बातचीत के फायदे नुकसान। नेक्स्ट है बातचीत से लोगों को क्या प्राप्त होता है। तो बातचीत से लोगों को क्या प्राप्त होता है, आनंद। नेक्स्ट है बातचीत से प्राप्त आनंद के लिए लोग क्या क्या करते हैं, तो वे क्या करते हैं, इसके लिए वे अपना खाना पीना तक छोड़ देते हैं, अपना नुकसान कर बैठते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, अपने प्रेमी के साथ बातें करने की लालसा किन में अधिक होती है। तो किन में अधिक होती है, जिनमें केवल पत्र व्यवहार है, कभी एक बार भी साक्षात्कार नहीं हुआ, उन्हें अपने प्रेमी से बात करने की अत्यधिक लालसा होती है। यहाँ पे देखिए इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है मन के भावों के आदान प्रदान का एकमात्र साधन क्या है। तो एकमात्र साधन है आपका बातचीत। बातचीत किससे, साधन क्या है, शब्द। ये देखिए यहाँ पर आंसर आपका शब्द। नेक्स्ट है दुख शब्द का विपरीतार्थक, तो दुख का क्या होगा, सुख होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, अपठित पद्यांश को पढ़कर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। यह आपका पूरा पद्यांश है, इसके प्रश्न देख लेते हैं। तो इसके प्रश्न है, पहला प्रश्न है प्रस्तुत पद्यांश का उपयुक्त शीर्षक लिखिए। पूरा पढ़ना है ढंग से और आपको देखना है कौन सा शीर्षक आपके लिए सही रहेगा इस पद्यांश के लिए। दूसरा है प्रस्तुत पद्यांश में किसको संबोधित किया गया है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, धरती का पोषक रस पीने का अधिकारी कौन है? फोर है, यदि धरती पर मनुष्य को न्यायोचित अधिकार नहीं मिलते तो क्या होता है? फाइव नंबर है, प्रस्तुत पद्यांश की भाषा शैली की विशेषताएं बताइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, न्यायोचित सुख सुलभ नहीं का आशय कीजिए। नेक्स्ट है खंड में, जिसमें आपको लघुत्तरात्मक प्रश्न दे रखे हैं, शब्द सीमा आपकी रहेगी चालीस शब्द उत्तर देने की। पाँच नंबर प्रश्न है, शक्की स्वभाव वाले व्यक्ति का स्वभाव कैसा होता है? लोगों की उसके व्यवहार पर क्या प्रतिक्रिया होती है? एक कहानी यह भी पाठ के आधार पर बताइए। क्वेश्चन नंबर छः है, लखनवी अंदाज पाठ में नवाब साहब ने खीरा खाने की बड़ी तैयारी की। आप अपनी प्रिय खाद्य वस्तु का आनंद लेने के लिए किस प्रकार की तैयारी करेंगे, अपने शब्दों में लिखिए। सात नंबर है, निराला की उत्साह तथा अट नहीं रही है कविता में किन ऋतुओं का वर्णन हुआ है? आपके मत में इनमें से कौन सी ऋतु आकर्षक तथा उपयोगी है? आठ नंबर है, कभी कभी यह यों ही दे देता है, इसका साथ पंक्ति में यों ही में निहित अर्थ को स्पष्ट कीजिए। नौ नंबर है, सिक्किम में स्थान स्थान पर फहराती सफ़ेद और रंगीन पताकाएं किस धार्मिक विश्वास की प्रतीक हैं? दस नंबर है, विज्ञान के इस दुरुपयोग के प्रति बुद्धि का विद्रोह स्वाभाविक था। अज्ञेय ने यहाँ विज्ञान के किस दुरुपयोग का उल्लेख किया है? ग्यारह नंबर प्रश्न है, आंखें फेर लेना मुहावरे का अर्थ एवं वाक्य में प्रयोग लिखिए। अब हम बात करेंगे खंड से की। खंड से है आपका, जिसमें आपको अपठित ओ सॉरी पठित गद्यांश दे रखा है, जिसको पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। यह आपका पूरा गद्यांश है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। और इसके प्रश्न नंबर एक, मनुष्य के किस कार्य को असभ्यता बताया गया है? दूसरा नंबर है, संस्कृति और असंस्कृति में क्या अंतर है? थर्ड है, संस्कृति कब असंस्कृति हो जाती है और उसका क्या दुष्परिणाम होता है? फोर नंबर है, लेखक ने संस्कृति और सभ्यता के अस्तित्व का मूल आधार किसे माना है और क्यों? अथवा के अंदर दूसरा गद्यांश दे रखा है, यहाँ से लेके यहाँ तक इस पूरा गद्यांश है। अब इसके प्रश्न देख लेते हैं। ये इसके प्रश्न है। पहला है, भादों की आधी रात कैसी थी, अपने शब्दों में लिखिए। दूसरा है, गोदी में पियावा चमक उठे सखियाँ, पंक्ति का भाव क्या है? थर्ड है, बाल गोविंद का संगीत जाग रहा है जगा रहा है, इस कथन का आशय स्पष्ट कीजिए। चार नंबर है, तेरी गठरी में लागा चोर मुसाफिर जाग जरा, इस पंक्ति में गठरी, चोर और मुसाफिर किन किन को कहा गया है और क्यों? नेक्स्ट है, आपको पठित पद्यांश दे रखा है, जिसको पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देने हैं।
प्रश्न है आपका पहला, भौरों की गुनगुन को कवि ने क्या माना है? दूसरा है, यह लोग करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास, इस पंक्ति का क्या आशय है? थर्ड है, गागर रीति से कवि का क्या आशय है? फोर है, प्रसाद जी की आत्मकथा पढ़कर उनके मित्रों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अथवा दूसरा पद्यांश है, इसके प्रश्न आपके सामने ये चार प्रश्न हैं। चौथा नंबर प्रश्न है, लखनवी अंदाज कहानी से लेखक क्या संदेश देना चाहता है? अथवा एक कहानी यह भी पाठ में कविता के सॉरी लेखिका के पिता ने रसोई को भटियार खाना क्यों संबोधित किया है? पंद्रह नंबर है, आत्मकथ्य कविता की काव्य भाषा की विशेषताएं उदाहरण सहित दीजिए। अथवा संगतकार कविता में प्रयुक्त सरगम और सप्तक का परिचय दीजिए। नेक्स्ट है खंड द, सोलह नंबर प्रश्न है, मनु भंडारी के कृतित्व और व्यक्तित्व के विषय में लिखिए अथवा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के कृतित्व एवं व्यक्तित्व के विषय में लिखिए। सत्रह नंबर प्रश्न है, माता का अंचल पाठ के आधार पर पिता भोलनाथ भोलानाथ के चरित्र की प्रमुख विशेषताएं लिखिए अथवा प्रकृति ने जल संचय की व्यवस्था किस प्रकार की है, साना साना हाथ जोड़ी पाठ के आधार पर लिखिए। अठारह नंबर प्रश्न है जिसमें आपको निबंध लिखना है तीन सौ शब्दों में। आपके टॉपिक हैं, पहला है कंप्यूटर की बढ़ती उपयोगिता, दूसरा है बाल श्रम से जूझता बचपन, तीसरा है मोबाइल फ़ोन दैनिक जीवन में, और चार है विद्यार्थी और अनुशासन। उन्नीस नंबर प्रश्न है जिसमें आपको क्या लिखना है, पत्र लिखना है। स्वयं को उच्च माध्यमिक विद्यालय जगतपुरा का छात्र अजय मानकर प्रधानाचार्य को विद्यालय में खेल सुविधाएं बढ़ाने का निमंत्रण निवेदन करने हेतु पत्र लिखिए अथवा स्वयं को श्रेयांश मानते हुए अपनी बहन मनिष्का को रंगोली प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त करने पर बधाई लिखिए। लास्ट प्रश्न है आपका बीस नंबर, आर्थिक दृष्टि से कमजोर या गरीब छात्रों को निःशुल्क शिक्षण सुविधा उपलब्ध कराने हेतु संस्था की ओर से एक विज्ञापन बनाइए अथवा विद्यालय के वार्षिकोत्सव के अवसर पर विद्यार्थियों द्वारा निर्मित हस्तकला की वस्तुओं की प्रदर्शनी की सूचना देने के लिए एक विज्ञापन लिखिए। तो ये थे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इसलिए सारे क्वेश्चनों को देख लें, याद कर लें। और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारा व्हाट्सअप नंबर है seven eight double seven eight nine double six four eight. अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप इस पर हमें व्हाट्सअप पर मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सभी को एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.